पब्लिक टीवी आपकी आवाद कार्ट रोड इस्थित एशियन विवेकनन्द हॉस्पिटल में मुरदबाद हेंडिक्राफ्ट एक्स्पोर्टर्स एस्सोसीशन और यश्ट सोसाइटी की एक सेयुक्त बैठक मुरदबाद चैरिटेवल टरस्ट के सदस्यों के साथ हुई बैठक में बताया गया कि लगू एवम हस्थ शिल्पियों तथा फर्मों में काम करने वाले कर्मचारियों के लिए स्कैम कायोजन किया जा रहा है जिसमें आम जनता भी शामिल होगी आयजित बैठक की अध्यक्षता चैरिटेवल टरस्ट के सचिव वरिष्ट निर्या तक विनोध खन्ना ने की और संचालन एशियन विवेकानन्द हॉस्पिटल के डारेक्टर डॉक्टर हर्जीत सिंग के द्वारा किया गया आयजित बैठक में मुखे रूप से मुरदबाद हैंडिक्राफ्ट एक्सपोर्टर्स एसोसेशन के महा सचिव अबदेश अगरवाल येस के राष्ट्र सेयोजक नीरज खन्ना येस के मुरदबाद अध्यक्ष उदिश चरन सचिव विशाल अगरवाल वरिष्ट निर्या तक विना गुलाटी, गोपाल महता, ललिक चौधरी, करण दुगर, तथम रदबाद चैरिटेवल ट्रस्ट के सभी पदादिकारी मौजूद रहे। कारेक्रम के विशे में वरिष्ट निर्या तक विनुद खन्ना ने बताया कि 11 और 12 जन्वरी को कांट रोड इस्थित एशियन विवेकनन्द हॉस्पिटल में दिव्यांगी व्यक्तियों के लिए विवेकनन्द नर्सिंग परिसर में कैम्प कायोजन किया रहा है, जिसमें स में हमारे साथ जोड़ने और अच्छी तरीके से करने के लिए मुरावार हैंडीग्राफ एक्सपोर्टर इस्थियन यस बालों ने भी हमारे साथ में जुड़ने की सहमती ती और दूसरा जो था वो जो कपड़ा पेंगी इस्ताबना थी, इस वे वो पाल मेहता जी ने और पुराटी साम ते यह बताया, यह हर घर में पुडारे कप्ड़े और छोडे कप्ड़े उवे रखे रहते हैं, इससमें इसमें लोग वावोते पुराने कप्ले लागे यहां में तिरिया गनाद अस्वर्दाल में बित्रित किये जाएंगी मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगा कि आज एक बहुत महत्वून बैटा कोई है जिसमें येस ने और M.H.E.A. ने औराज चेरिटेबिल ट्रस्स के साथ जो भी वो मेडिकल कारे कर रहे हैं उसमें पूर सयोग देने का हमने बादा किया है अब एक्सपोर्टर्स जो हैं वो अपने कारीगरों के लिए अपने जो हमारे अकांफ बढ़ने हैं लेबर हैं उनके लिए पेडिकल कैम्स लगाईगी उनके लिए फ्री एजुपियेशन की विवस्ता की जाएगी और जो भी आपके ऑपरिशन होंगे वो फ्री ओफ पॉस लगाई जाएगी देखिए जो भी हमारी एजुशेशन है उसकी रोड़ से पूरा इस चेरिटेबिल ट्रस्ट को पूरा सही हो रहेगा और हमने यह प्रहन लिया है कि हम अपने शहर में कारिगरों को और जो भी असायलोग है, मरीज हैं उनको किसी को भी हम बिफार नहीं रहने में करें तो क्या कैमप यहां से भटके भी लगेंगे यहां से लगेंगे? इसन महींने एक कैम किसी ना किसी फैक्टरी में लगेगा बड़े बैमाने पे जिसमें आठ साथ फैक्टरी को मिला कि उनके लेवर को मज़दूरों को सब को चेक अप किया जाएगा और उनका इलाज किया जाए ये पिरकिरिया निरंतर चलती है येस के नैशनल प्रेसिजेंट एवं एपिसी एज के सी ओए मेंबर नीरज खना ने इस अवसर पर कहा इस मंच पे आने का मकसद ही हम लोगों का यही था कि हमारे आर्टीजन्स और कारेगरों को बेतरी मेटिकल सुविदा हम बिल सके और आज हमने अपने इस मंच को एक शेप दी है और शेप देने के बाद अब इसको इंप्लिमेंटेशन इसका कम्प्लाइंस एक मेने के अंदर हम लोग शुड़ कर देंगे आपको तो महीने में इसके रिजर्ट्स दीखने लगे जाएंगे कि हमारे कारेगरों को जो है विशेश मेडिकल सुविदा हैं जो मिल रही है और जो देने जा रहे हैं को अपने अपने अग्वत होंगी तो मतब यह जो कदम ताल आप लोगों खर्देंगे